इनका देश की अजादी की नडाई में कोई योगदान नहीं वो देश भप्ती का सेटिफिएट बाट रहे इनका योगदान यदि डूटा जाए तो कहीं पुलिस की मुख़दी करते हुए तो मिल जाएंगे यार इस तेस वाले देश की अजादी के दोरा इस काम में उनको जड़ा भी आप रही पाएंगे इस जमाने में हमारी दौजवान लड़के रामकसाद विस्पिल और रश्वा को लागना जेल की सिक्षों के पीछे बैट कर फेड़ियों को खंखरा करके और सर्फरोशी के तमन अब हमारे दिल में है देखना जोर कितना बाजवी कातिल में है ये गेट कुन गुनाय करते थे जब फासी के फंदे को चूमने से पहले उन्होंने वसीयत किया पूरे हिंदोस्तान के नौजवानों को और कहा था वतन के आवरू का पास देखे कौन करता है सुना है आद मगतल में हमारा इम्तहा होगा सुदा मत हो मेरे पहलू से ऐ दर्दे वतन हर्किस नजाने माद बाद मुर्दन मैं कहां और तू कहां होगा चईदों की चिताओं पर जुड़ेंगे हर मरस मेले बतन पर मरने वालों का यही बाकी निशा होगा इलाही वह भी दिन होगा जब अपना राज देखेंगे जब अपनी ही जमी होगी अपना हाथ माँ होगा ये थे वलवले ये था उनका दस्वार ये था उनका दिनका दुपार और वो राम्त साथ बिस्विल आरिय समाज का दिवाना और दूसरी तरह बात बार नमाज पढ़ने वाला अजब आख उला जोनों एक खाने में खाना खाते और अगली जोने एक साथ एक दित पांसे के पढ़ने पे लटकाया मैं पूछरा चाहता हूँ आरे से स्वालों से मैं संग्संका संचालों से मौन भागवच से पूछरा चाहता हूँ कि आप एक नाम तो बता दो पूरे तुमारे थियास में एक नाम मैं जादा दी चाहता है एक नाम बता दो पूरे के पूरे रोईगयास को कह रहे है ये आतंगवादी मारत का ग्रेमंतरी कह रहे है रोईगयास को चोटे चोटे बच्चे कल मैं देख रहा वहाँ पर एंडे टीपे में अविश्कुमार के प्रोग्राम में एक दिन का बच्चा दो दिन के दस दिन के पूरत आत्मी छोटी छोटी लड़किया ये सब के सब आतंगवादी हो गए उनको ढगेल देंगे मौक के मौमें तो ये फूरा का फूरा जो सोच है इन लोग की बहुत ही खतरनाक है और उसके निंदा की जानी चाहिए और आज तो इनके ही अपने ये शुन सिन्ना ने जो खोल खोली है इंडे नेक्पेस के लेक में पूरा बता दिया है कैसे दिवाला निकाल रखना पूरे के पूरे सिस्टम को पूरा का फूरा सुड़ा करके और लाट का जो वाक्या है उनका प्रदान मंतरी मोदी जी कहते थे कि मैंने बच्पन में बहुत गरीबी से नस्दीक से गरीबी को देखा है लोग कहते हैं कि पूरी उम्मीद पक्की हो गई है यह नीतियों के चलते बे पूरे हिंदुस्तान के लोगों को और भी जादा नस्दीक से गरीबी के दर्शन हो जाए यह हैं इनकी नीतियां इसके खिलाब ज़रा भी आवाद उठाओ तो का जाएकर देश द्रोही है अब इन लड़कियों के क्या मांग थी कोई यह चांग सितारे नहीं मांग रहे करें सीसी टीवी लगा दो भई लाइट लगा दो भई हमें भी उसी तरीके से लड़कों को तुम दस बजे रात तक के लिए इराज़त देते हो हमें कम से कमाड़ बजे तक दो और कुछ दो यह कोई ऐसी चीज़ नहीं मांग रहे थे जो बिल्कुल कोई नाजायद मांग दो लेकिन इनके उपर गंदे गंदे गलत गलत आरोफ लगाना कि इनको इंटरनेट दी देखना चाहिए और यह हो जाएगा और वो हो जाएगा मुझे लगता है कि यह बड़ी सड़ी गली मांसिक्ता का प्रतीक है वाइस सांसलर के और ऐसे लोगों को हटाये जाना चाहिए अभी तक कि जो बांग रही है आप लोग की कि वही इसकी सी टीवी कैमरा लगवाओ या और कुछ लगवाओ मैं चाहूंगा कि आप लोग यह मांग लेकर कि आप खड़े हो कि जब तक यह त्रिपाठी वहोदय वाइस सांसलर रहेंगे हम नहीं मंजूर करेंगे इसको इसको हटाना हमारी पहली पांगर पहली शर्ट होनी चाहिए वाइस चैसलर हाए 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 ऐसे घटिया किसम के लोग जो बना दिये गए मुझे लगता है उसी कहिए फिरिणा में जो कुछ हुआ है और कमिशनर के रिपोर्ट अपनी बता रही है कि पूरे के पूरे यूरिवस्टी का प्रशासन फेल हुआ है वाइस सांसलर महोद है किसी जज को पकड़ के ला रहे है अपना कोई रिष्टेदार और उससे जाज कराने की बात करा रहे है मुझे नहीं लगता किसी की भी जाज हो कुछ भी हो लेकिन आच्छा तरांदोलर उरे देश के उठना चाहिए नौजवानों का उठना चाहिए और सब लोग मिल करके इस वाइस सांसलर को वहां से चुट्टी करें को रास्ता नपुआए उसको और ये हमारी एक पूर जोर कोशिस होनी चाहिए जिस उस्देश को लेकर आज आज आप दिल्ली आया है और कल नहीं तो परसो आप वापस भी जाएंगे आप बनारत पहुचने के बाद जिस दिन आप इस वांग को लेकर के कोई आंदोलन भी एच्चु में खड़ा करें तो मुझे बुलाईए और मैं आपके भी एच्चु में आप इस वापस भी जाएंगे और इसी की वज़े से देश की आदी आवादी आज तक इस प्रकाश से सिसकती रही और उनको बराबरी का दर्जा नहीं मिला आज हमारे युनिवर्स्टी की बेनों ने जो हिम्मत की है मैं उसको उनको दाद देता हूँ उनको साधुआ देता हूँ उन्होंने एक बहुत बड़े मुद्दे को उठाया है कि हमें और कुछ नहीं हमें बराबरी चाहिए हमें सम्ता चाहिए हमें इक्वालिटी चाहिए लिक्विटी और जस्टिस चाहिए और इस प्रकार से यह आदो अपनी पढ़ाई करते वे इस मुद्दे को लेकर के आगे बढ़ते हैं तो मैं इसको असली पढ़ाई और सची पढ़ाई मानूगा क्योंकि पढ़ते के डिक्रिया लेकर के निकल जाओ और फिर अपने पती के हादी घर में पिटो या अपने और रोगों के द्वारा पिटो ऐसी पढ़ाई का भी क्या फायदा ऐसी रोगों का भी क्या फायदा तो ये लड़ाई एक अस्मिता की लड़ाई है एक पहचान की लड़ाई है एक बराबरी की लड़ाई है और इस लड़ाई को हमें पूरे देश में पूरे समाज में लेकर के जाना है और उन लोगों को जुनोती देनी है जो धर्म के ठेकेदार, संस्कृति के ठेकेदार और हर तरीके से जलितों के खिलाब जातिवारी मानसिक्ता के साथ और बुरुष प्रधान, पित्री सत्ताफपक मानसिक्ता के साथ औरतों के खिलाब इस प्रकार की सड़ी गली की जालधारा से आज हुकूमत में बैठे हैं और अपने लोगों को पाल पोस रहें तो लोडाई लंबी है मेरे बैनों मेरे नौजवान साथियों आप सब लोग इस लोडाई को आगे ले चलिए एक वैचारी करांती की मशाल जलाई है यह केबल छोटा सा मुद्धा नहीं है कि वाज वहाँ पर लाटी चार्ज हो गया और आप लोगों को हैल हो गये और यहां पर आए हो आप मांग करने के लिए नहीं एक एक कॉलेज उनिवर्सिटीज यह हमारे आज के बाद वो केंदर बनने चाहिए जहां से वैचारी करांती के मशाल जलाई जाए जहां से आवाज उठें कि हम मनुश्य हैं और मनुश्य होने के नाते हम सब परावर हैं जो यूमेन राइट्स चार्टर कहता है यूएनों का All Children are Born Equal हम सब परावर पैदा होते हैं हमें कोई दलित नीच नहीं होता और कोई ब्रामन हूच नहीं होता हमें कोई बेटा सुपीरियर होके नहीं आता और कोई बेटी इनफीरियर होके नहीं आती मैं आप लोगों के बीच में मैं अपना ज्यादा समय न लेते हुए इस तरह बताना संक्षित में चाहता हूँ कि बेटी बचाओं का अंदोलन हम लोगों ने शुरू किया जिस समय हम सती प्रथा के खिलाब अंदोलन करके लोटे दिलि ये 1987 की बात बता रहा हूँ 1987 में एक 17 साल की नव विवाहिता रूप कुमर को धरम के ठेकेदारों ने और सती करके और उसको अपने पती की चिता के उपर उसकी लाश उसकी गोग में रख करके जिन्दा जला दिया था यहां से जैपूर से आगे देवराला गाओं है और तब मैं दिल्ली से पैदल चल करके अपने सात्यों के साथ 101 आरी समाज के सन्यासियों के साथ हमने नारे लगाते हुए और देवराला तक पूछ किया पैदल और हमने नारा लगाया था उस समय के जो संस्क्रित कॉलेज के प्रिंस्पल थे निरंजन देव वो पूरी के शंकर अचारिये बने और वो सती प्रथा का समर्थन कर रहे थे और करेती यह भारत की गवर और शादी परंपरा है इसको पुनर जीवित होना चाहिए और रूप कुमर ने कर दिया उसको पुनर जीवित जब हमारे सामने सची गटना आई हमारी बेहन कमिता श्रीवास्ता और इन सब लोगों ने हमारा पुर्जोर समर्थन किया जब हम जैपूर पहुँचे और आगे देवराला की तरह पड़े लेकिन सची घटना इतनी दर्दना आप सुनेंगे तो रोंगटे खड़े हो जाएंगे और तो कि खिलाब जुर्म की इंतहा उस छोटे से देवराला गाओं में पचास बाल विद्वाएं उस समय मौदोद थी जब हम यात्रा कर रहे हैं पचास बाल विद्वाओं और उनकी परंपरा के अनुसार यातों बाल विद्वाओं को सती हो जाना चाहिए था उनके पती के मरने के साथी साथ या आजीवन कठोर ब्रह्मचरी का पालन करते हुए और तपस्या करनी चाहिए उन लड़कियों को उन बेटियों को सुब़ तीन बजे दिसंबर के सर्दी में ठंडे पानी से ना आना पड़ता है और फटी हुई सफेज साड़ी पहन करके दिवार की तरब मुँ करके बैठना पड़ता है क्यों दिवार की तरब ताकि सुब़ सुब़ घर के लोग काम करने के लिए बाहर निकले तो उनके उपर उस विद्वा की नजर न पड़े और उनका दिन खराब न हो ये सड़ी गली धार्मिक मान सिकता अभी भी मौदूद है जब उसको संदेश मिला कि उसका बती माल सिंग मर गया एक महिने से कम समय हुआ था उसकी शादी को रूप कुमर की और जिस समय खबर आई घर में गाउं में तो सब लोग सदमे में और वो लड़की तो फूट फूट के रोने लगी उसके आपकों के सामने अंदेरा चाल ये कुल 20 साल पहले की बात बता रहा हूँ सितंबर चार तारीक की बात 1987 और जब वो रोने लगी तो बजाया उसको डाड़त बंदाने के दिलासा देने के कि बेटी तेरी अभी अभी उमर बाकी है लंबी और हम तेरा सारा बनेंगे उसके चारों तरफ खेर करके धरम के ठेकेदारों ने उस बेटी को गाली निकाल के कहा तो डायन है तो जारों लगा दिया कि वो डायन और चुड़ेले उसके पती के मरने की जिम्मेदार गोते रहते उसके मूँ से निकला कि अच्छा होता मैं भी मर जाती तुरंत दिनों ने सुनते ही का अरे ये तो सतीमाता है उसको घोल करके पंचजामरित पिलाया उसमें सिंदूर में घोल जाहे के उपर देवराला गाओं के और वहाँ पर उसको बैठा करके उसकी गोद में उसके पती की लाश और यहां सिर्थ तक सिर्थ केवल बाहर और लकडिया रख दी गए चिता के चारूं तरफ डिंडोरा पिटवाया गया गाओं गाओं में और का कि जो सतीमाता के पूरत पूरे हो जाएंगे अंदे को आख मिल जाएगी लंगने को टांग बिजनेस में मुनाफ़ा परिक्षा में ये सौरी दुनिया वर की भगवास और गाओं के लोग ढोल नगाड़े बजाते हुए नारियल पदाशे लेकर के वाई कट्टे हो गया और जब देवर ने आग नहीं लगानी पड़ती उसके अंदर से अगनी प्रिकट हो और उसकी तैयारी में करपूर का लेप कर रखता है और पीछे से चुप चाप देवर आग लगाता है और वो जलने लगती चिलाती बापा मुझे बचाओ भाईया मुझे बचाओ 65 किलोमेटर थे जैपूर म लेके गई थी दहेज में और 25,000 रुपे का फिक्स डिपाजिट वो दोनों वापस जाते उसके साथ वो जिन्दा रहती और पती की जैदाद में हिस्सा मिलता बराबर का न रहे बास न बजे बासरी उन दोनों को खतम कर दिया और उपर से कहते हैं जिन्दा जला करके मार ड सो होगा चौदा दिन तक राउंड अकलाक वहां पर पूजा पाठ भजन किर्दन और चौदा दिन के बाद जब चादर खोल करके चड़ावे को गिना गया तो 70 लाग रुपे करते हो गए बास ये इस देश में हम लोग रह रहे हैं इस लड़ाई के महत्तों को समझे आप ये तो ट्रिगर हुआ है थोड़ा सा के चलाइज हुआ है पी एक्चू के दर्थी से हुआ है बनारस के दर्थी से हुआ है और इसकी बहूत दूर तक लवटे जाए हैं और तों के साथ नजाने कितने कितने जल्म होते रहें सद्यों से और बाकी समाज का जो बड़ा थेकेदार बर चुक्चाप रहा हैं। हम जब निकले नारे लगाते हुए यहां से, हमारे नारे थे, सती प्रथा समस्या है, धर्म नहीं, यह हत्या है। शंकर अजारी होश में आओ, नारी का नमान गिराओ। लेकिन वो धर्म के ठेकेदार, मुझे मेरा दफ्तर यहीं पीछे साथ जद्दर मंतर रोड़ पे, संद्वा मुत्यमोर्चे का, वो धर्म के ठेकेदार, तीन दिन पहले मुझे धंकाने के लिए आ गए। बड़े-बड़े उची बिरादरी के रेटार्ण आए बेस्ते और पता नहीं क्या-क्या, लेकिन यदि आपने राजस्थान की धर्दी पर कदम रगदिया सती परदा के खिलाब, तो आपका स्वागत नंगी तलवारों से होगा। मैंने भी जवाब दिया उनको, मैंने का, मेरे दोस्त, नंगी तलवारे तुमें मुबारक हों, इसी तरह के काम के लिए तुम इनका इस्तेमाल कर लेना, लेकिन मैं भी तुमको विश्वात दिलाता हूँ, कि मेरी गरदन तो स्याथ कट करके नीचे गिर चुकी होगी, लेकिन मेरे फैर एक कदम कब से कम मैं देवराला के तरह बढ़ता हूँ, जरूर पहुआ हुआ, और वो हुआ, जब मैं जैसे ही शाजापुर में, जैसे क्रॉस किया हरियाना बॉर्डर, तो टीले के उपर, चार सो पांट सो नंगी तलवारे लेके उखड़े हुए था, लेकिन सरकार को अंदेशा हुआ, और हमें घुरसवार पुलीस की सुरक्षा मिली, हम अंदर गए, पब्लिक बेटिंग की, और मैंने उसके बाद उनको बुलाया सरकीट हाउस में, विद्वा हो करके, क्या तुम्हे हिम्मत है उनके हाथ पकड़ करके अपने बच्चों के साथ, उनको जीने का वो दो, मौका दो, यह दि करने के लिए तयार हो, पाज के साथ भी तो मैं वापस चला जाओंगा, लेकिर वो तयार नहीं थी, और इसमें हमारे कदम आगे बड़े, जैपुर गे, उनके देवराला तक जा करके, फिर राजीव गांदी ने उस समय, सती प्रिवेंशन एक्ट पार्लियामेंट में तुरंद लाकरके, अमेशा की उसको बंद कराया, उसमें इतना सक्त कानून लगाया, कि सती करना तो दूर रहा, ग्लोरिफिकेशन अफ सती इवन बाई वर्ड अफ माउथ इस बनिशेबल विट सेवन इयर्स अग्रिशन प्रिजन, इतना बड़ा कठोर कानून बना और खुशी इस बात किये कि ये जो सब जुनरी महुत्सों और मंदिर बनाने वाले, जो जेल में पड़े उनको जेल जाना पड़ा और कोई मंदिर नाम के चीज़ वहां एक इट भी नहीं लग पाई, आज हमें उस सती प्रिधा की लड़ाई के साथ साथ कन्यावरून अत्या के मुद्दे को भी उठाते हुए, बेटियों को मा के पेट में कोक में माणा ला जा रहा है। ये साई सवालों को जोड़ना पड़ेगा दहेज की आख में।